आपने ही चेंज कराया मुझे कान खोल के सुन लो, सत्य सुन लो, आपने ही चेंज कराया, अब मेरा मू मत खुलवाना सवापती मौदे, देश की जंता ने इनको बहार का दर्वाजा दिखा दिया है, अब सदन से भी स्वयम बहार जा रहे हैं इन्हें तो जवापती मौदे, अपने अविश्वास प्रस्ताप पे स्वयम ही विश्वास नहीं सुन लो, सुन लो, सुन लो, तहरिय रखो और सुन लो, इतने उत्तेजित मत हो, जो देश की जंता ने परिणाम दिया है, वो स्विकार करो अब स्वापती बहुत है, इनके जो एक समू है, आई डॉट एन डॉट डी डॉट आई डॉट ए, घमंडिया समू एक सो चालीस करोड जंता के रिदे में स्थापे, इस देश के प्रदान मंत्री के प्रती, जो सब्दों का उप्योग में फक्स के द्वारा किया गया है, मैं मानता हूँ, कि सदन के सामने नहीं, लेकिन देश की जंता के सामने इने माफी मांदी चाहिए। आज जो ग्रिश्य हम देख रहे हैं, अद्यक्ष मौदे, कि आविश्वास प्रस्ताव के आधार पर, अद्यक्ष मौदे, मैं आपका संग्रक्षन चाहूंगा, ये बोलने के लिए कभी तैयार हो जाते हैं, लेकिन सुनने के लिए तैयार नहीं होते हैं, ना देश की जंत कि ठोक कर दो बार चुनाव में नतीजा हजमिल करने के लिए तैयार है, ना सदन की बात सुनने के लिए तैयार हैं, करोड जंता के रिदे में स्तापे, इस देश के प्रधान मंत्री के प्रती, जो सब्दों का उप्योग विपक्स के द्वारा किया गया है, मैं मानता हूं क कि सदन के सामने नहीं लेकिन देश की जंता के सामने इने माफी माननी चाहिए, आज जो ग्रिश्य हम देख रहे हैं, अद्यक्स महुदे, कि आविश्वास प्रस्ताप के आधार पर, अद्यक्स महुदे, मैं आपका संद्रक्शन चाहूंगा, ये बोलने के लिए कभी तैय हो जाते हैं, लेकिन सुनने के लिए तैयार नहीं होते हैं, ना देश की जंता की ठोक कर दो बार चुनाव में नतीजा हजब करने के लिए तैयार है, ना सदन की बात सुनने के लिए तैयार है, आज जो स्थिती उत्पन हुई है अध्यक्स महुदे, जो अविश्वास प्र देश की जन्ता ने तो अपना पूरा पूरा परिणाम इनके चेरे पे दिखा दिया। जो जन्ता के सामने नहीं कर पा रहे हैं वो आज सदन में बैठ के कोशिश कर रहे हैं करने के लिए। जो अविश्वात प्रस्ताव इनके द्वारा यहां लाया गया। यह विश्वात प्रस्ताव मनिपूर की बात नहीं है। निशन मनिपूर के आड़ में यह अपनी राजनितिक रोटियां सेखने के लिए आज यहां उपस्तित हुएं। पिछले दो दिन से मैं सुन रहा हूं अध्यक्समौत। हम इनको भी बता दें कि अगर यह इनका वर्ताव रहा तो इनकी बात भी इस प्रजा तंत्र के मंदिर में हम सुनने नहीं देंगे। पून रूप्स में अउपस्त करना चाहते हैं। अध्यक्समौत। जो आज जो इस शेत्र में और इस सदन में प्रस्तुति करन हुई है। यह वो बादल है जो गरजना चाहते हैं लेकिन बरस्ते नहीं। यह वो बादल है जो चर्चा में रहना चाहते हैं लेकिन चर्चा सुनना नहीं चाहते हैं। मौदे आज अद्यक्स मौदे यह विश्वास प्रस्ताव जो ला गया है सारे आवश्यक विमर्ष एक तरफ रखे गये हैं और इनकी हद एक तरफ हमारे देश के प्रधान मंत्री ने जब राहूल गांदी जी ने सदन में कहा कि प्रधान मंत्री के लिए हिंदुस्तान बनिपुर हिंदुस्तान का भाग नहीं है मैं बताना चाहता हूँ आपको सभापती मौद कि जिस प्रधान मंत्री ने उत्तर पूर्वी राज्य को विश्व के साथ जोड़ा है जिस प्रधान मंत्री का उत्तर पूर्वी शेत्र के साथ दिल का रिष्टा है जिस प्रधान मंत्री ने भारत के दुश्मनों को उत्तर पूर्वी राज्य से खदेड़ खदेड़ कर पाहर कर दिया हो जेस प्रधान मंत्री के रोम रोम में भारत माता बस्ती हो जेस प्रधान मंत्री ने भारत कश्मीर को भारत के अभिन अंग बनाने के लिए अनुचे तीन सो सतर अरद किया हो शामा प्रसाद मुखर जी के सपने को एक विधान एक प्रधान और एक निशान को साबित किया हो मैं बताना चाहता हूँ विपक्ष को स्वापती मौदे कि भारत को अलग अलग टुकडों में देखने की विचारधारा आपकी है हमारी में ये कहते हैं ये कहते हैं कि नफरत के बजार में मौबबत का दुकान लाएंगे इनका दुकान तो भरष्टाचार का दुकान है जूट का दुकान है तुष्टी तरण का दुकान है हाइंकार का दुकान है केवल का नाम दुकान का बदलते हैं सामान वही है झाल